हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ फ्री Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो सब्सक्राइब कर सकते हो, यहाँ पे भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके यहाँ पे रख लेना। इस चैनल का लिंक ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसी के साथ साथ आज के दिन का पहला वीडियो दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट है, लगभग दोपहर दो बजे के आसपास आया था, तो इसको जरूर कवर कर लेना, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो चलिए दोस्तों फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड यस दोस्तों, यहाँ पे हम लोग एक ऐसे टॉपिक को टच करने वाले हैं, राइट, जो कि आप लोग अगर इसको मतलब ज़्यादा डीप में स्टडी करोगे तो बहुत ही अच्छा खासा फ़ायदा आप लोगों को फ्यूचर में यहाँ पे हो सकता है। आप सभी लोगों को पता है दोस्तों, स्टॉक मार्केट में लॉजिक, स्टडी, नॉलेज ये बहुत इंपॉर्टेंट रहता है, राइट। बिना लॉजिक के अगर हम लोग जाके कोई भी STOCK उठा ले तो कब कभी अगर वो नीचे आ जाता है तो फिर हमें प्रॉब्लम हो जाती है फिर, राइट, क्योंकि फिर हम लोग डाउट करना स्टार्ट कर देते हैं, ये चलेगा नहीं चलेगा। सो यहाँ पे जैसे मैंने कहा कि पहले मैं लॉजिक कुछ आप लोगों के सामने यहाँ पे रखने वाला हूँ और बहुत ध्यान से सुन लेना, क्योंकि ऊपर ऊपर से अगर आप देखोगे तो लगेगा अरे ये तो मुझे पता है, बट जल्दबाजी यहाँ पे करनी नहीं है। तो चलिए शुरुआत करेंगे दोस्तों, कौन से सेक्टर की मैं बात कर रहा हूँ, इलेक्ट्रिक व्हीकल। यस, अभी इलेक्ट्रिक व्हीकल जैसे मैंने सुना बहुत सारे लोग कहेंगे अरे सर वही बैटरी, गाड़ी, पैसेंजर व्हीकल, नहीं, इसलिए मैं कहा ये वीडियो थोड़ा सा डिफरेंट है। इलेक्ट्रिक व्हीकल की अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो आप लोगों को पता है ये बहुत ही अच्छी तरीके से डिमांड अभी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है। एंड जब भी इलेक्ट्रिक व्हीकल की हम लोग बात करते हैं इसमें बहुत सारे बिजनेस आते हैं दोस्तों। जैसे मैं इलेक्ट्रिक व्हीकल की बात करता हूँ तो उसमें बैटरी आ जाता है, ये वीडियो कोई बैटरी से रिलेटेड नहीं है, बट बैटरी से रिलेटेड कुछ STOCK आपके सामने आना शुरू हो जाते हैं, राइट। जैसे कि अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो, अ, टाटा केमिकल आ जाता है, एक्साइड इंडस्ट्री आ जाता है, अमर राजा बैटरी आ जाता है। चार्जिंग से रिलेटेड अगर हम लोग बात करें टाटा पावर आ जाता है, एबीबी इंडिया हम लोगों को देखने, मतलब बैटरी से रिलेटेड ऑलरेडी मार्केट को कुछ ऐसे मतलब इलेक्ट्रिक व्हीकल से रिलेटेड कुछ स्टॉक्स ऐसे पता है, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें दोस्तों इलेक्ट्रिक व्हीकल में अगर देखा गया तो बसेस भी आते हैं। तो बस की अगर मैं बात करता हूँ तो Ashok Leyland, Olectra Green Tech, Tata motor भी हम लोग को देखने को मिल जाता है, राइट। तो ये भी सारी चीज़ें हम लोग को ऑलरेडी यहाँ पे पता है। तो ये मार्केट भी थोड़ा बहुत यहाँ पे, हाँ, मतलब हर किसी को यहाँ पे इसके बारे में थोड़ा बहुत नॉलेज है। पैसेंजर व्हीकल की बात करें तो हर किसी को पता है टाटा मोटर बहुत ही अच्छा खासा लीड करके लेखा मतलब बैठा हुआ है। एमजी मोटर भी है बट फिलहाल वो लिस्टेड तो है नहीं। महिंद्रा एंड महिंद्रा भी कोशिश कर रहा है एंड मारुति ने भी जस्ट अभी शुरुआत यहाँ पे की है। इलेक्ट्रिक व्हीकल फर्स्ट उनके लॉन्च होने के लिए अच्छा दो तीन साल तो यहाँ पे लगने वाला है। सो ये तो हो गई बाकी की बातें जिससे रिलेटेड हम लोग बहुत बार बोलते रहते हैं कि four wheeler, then battery, then charging stations, right. तो दोस्तों अभी हम लोग यहाँ पे बात करने वाले किससे रिलेटेड, एक बहुत ही ज़बरदस्त ऐसा ही मतलब इलेक्ट्रिक व्हीकल से रिलेटेड जो मॉडल्स हम लोग को देखने को मिलते हैं, yes two wheeler. Two wheeler दोस्तों एक ऐसा सेक्टर यहाँ पे रह चुका है जो कि अभी भी अनछुआ है, हम लोग यहाँ पे बोल सकते हैं। अनछुआ मतलब यहाँ पे कोई ऐसा टॉप प्लेयर अभी तक तो देखने को नहीं मिला है। जैसे कि मैं बोलता हूँ ना कि पैसेंजर व्हीकल बोल दिया तो जैसे मेरे सामने तो टाटा मोटर आ जाता है, बस बोल दिया तो ओलेक्ट्रा ग्रीन टेक आ जाता है, बैटरी बोल दिया तो टाटा केमिकल आ जाता है, राइट। चार्जिंग की बात कर तो टाटा पावर, एबीबी इंडिया जैसे कंपनीज देखने को मिल जाते हैं। मतलब बाय डिफॉल्ट ऐसे नाम लेते ही सामने आ जाते हैं। जैसे मैं टायर बोलता तो आपके सामने एमआरएफ आता है, वैसे ही। सो दोस्तों टू व्हीलर की इलेक्ट्रिक व्हीकल की अगर मैं बात करूँ दोस्तों, ये मार्केट अभी भी अगर हम लोग देखा गया तो खाली पड़ा हुआ है। खाली पड़ा है मतलब कोशिश चालू है एंड कंपटीशन भी ज़बरदस्त है कि कोई मतलब यहाँ पे कौन बाजी मारेगा, क्योंकि आप लोगों को पता है दोस्तों कि मिडिल क्लास की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, मिडिल क्लास फैमिली, तो टू व्हीलर उसमें सबसे ज़्यादा पॉपुलर रहता है एंड सबसे ज़्यादा कन्वीनियंट भी है। माइलेज के हिसाब से अगर हम लोग बात करें, सारा अगर आप लोग चीज़ों को देखोगे तो सबसे ज़्यादा क्या बिका जाता है, ऑब्वियसली बाइक्स बिके जाते हैं। एंड अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो पेट्रोल डीजल से बहुत सारे लोग परेशान हो चुके हैं, तो इलेक्ट्रिक व्हीकल हर कोई अफोर्ड कर सकता है, ज़रूरी नहीं मतलब मैं पैसेंजर व्हीकल की बात करूँ तो हर कोई इलेक्ट्रिक बाइक का इंतजार कर रहा है। एंड इसीलिए क्या किया, कुछ कंपनीज ने इतना जल्दबाजी कर लिया इलेक्ट्रिक बाइक का मार्केट कैप्चर करने के लिए। उसका रिजल्ट भी आप लोगों ने देखा होगा, क्या देखा होगा कि बहुत सारे ई बाइक्स में हम लोग को आग लगते हुए देखने को मिल रही है। बहुत जल्दबाजी किया, क्यों? क्योंकि मार्केट कैप्चर करना है। जैसे टाटा मोटर ने फर्स्ट मूव का एडवांटेज उठा लिया वैसे। सो दोस्तों इस वीडियो का लॉजिक क्या है, इस वीडियो का लॉजिक ही यही है कि यहाँ पे इलेक्ट्रिक व्हीकल की हम लोग बात करते हैं। हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले बाइक वाले कौन सी कंपनी है, टू व्हीलर वाले कौन सी कंपनी है जो इलेक्ट्रिक बाइक या फिर ई बाइक में अपना अच्छा खासा योगदान कर सकते हैं, जो कि अनफॉर्चुनेटली इंडियन मार्केट में अभी तक किसी ने नहीं किया है। देखो छोटा मोटा सेल ठीक है, बट जैसे मैंने बोला ना कि नाम लेते ही वो चीज़ सामने आ जाता है, वो अभी तक टू व्हीलर में हम लोग को देखने को यहाँ पे नहीं मिला है। सो, ऐसे कुछ STOCK हम लोग को यहाँ पे देखने हैं। जैसे कि अगर मैं फोर व्हीलर की बात करता हूँ दोस्तों, नॉर्मल फोर व्हीलर में पैसेंजर व्हीकल में नंबर वन गाड़ी कौन सी थी, मतलब कंपनी कौन सी थी, मारुति। मैं नॉर्मल इसमें बात कर रहा हूँ पेट्रोल डीजल में। वैसे ही बाइक की अगर मैं बात करूँ दोस्तों तो number one company Bajaj auto, सबसे ज़्यादा सेल्स इनके होते थे बजाज ऑटो के। एंड ये निफ्टी फिफ्टी वाली भी कंपनी बहुत अच्छी कंपनी है। सो मैं अगेन कह रहा हूँ बजाज ऑटो के ऊपर आप लोग फोकस रख सकते हो। बाइक से रिलेटेड इन्होंने शुरुआत कर चुके, बाइक मतलब ई बाइक की मैं बात कर रहा हूँ। एंड यहाँ पे सबसे पहला जो चेतक उन्होंने यहाँ पे जो बनाया था, अगर हम लोग यहाँ पे बात करें पुणे में इससे रिलेटेड शुरुआत होती हुई देखने को मिली थी, वहीं पे उसी फैक्ट्री में ई बाइक की भी वो शुरुआत यहाँ पे कर रहे हैं, ये बातें भी उन्होंने यहाँ पे बताई है। और लगभग लगभग उन्होंने टारगेट रखा है लगभग डेढ़ लाख बाइक सेल करने का, राइट। ये टारगेट वो और भी बढ़ाएंगे। सो बजाज ऑटो की और आप लोग जरूर फोकस रख सकते हैं दोस्तों, कोई खराब कंपनी नहीं, बट येस बाजार यहाँ पे इंतजार कर रहा है। पाँच साल की बात करें तो आप लोग देख सकते हैं, वैसे तो ऑटो सेक्टर में इतना कोई खास परफॉर्मेंस था नहीं दो हज़ार अठारह से ही अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, बट उसके बाद भी समहाउ कंपनी ने कमबैक किया। एंड उसके बाद आप देख सकते हो, देखिए पूरा बाजार यहाँ पे इंतजार कर रहा है कि कंपनी क्या करेगी और क्या नहीं, उसी के ऊपर फोकस है मेरा, बहुत ज़्यादा फोकस है टू व्हीलर सेगमेंट में कि कौन सी कंपनी क्या परफॉर्मेंस दिखाने वाली है, क्योंकि टू व्हीलर में अगर आपने मार्केट कैप्चर कर लिया तो आप मतलब बोलते हैं ना ज़बरदस्त कमाई कर सकते हो। इसलिए मैंने कहा ना कि कुछ कंपनी ने इतनी जल्दबाजी कर ली कि मतलब प्रॉपरली टेस्टिंग नहीं किया, कुछ नहीं किया, और मतलब एक गाड़ी में आग लगना समझ सकते हैं हम लोग कितने सारे गाड़ीज में आग लग रहे थे, राइट। क्यों? क्योंकि जल्दबाजी से मार्केट को कैप्चर करना है, वो जल्दबाजी उनको महंगी पड़ गई। सो बजाज ऑटो आप लोग जरूर फोकस में रख सकते हो। अभी तक ये कोई टू व्हीलर का मतलब किंग, मतलब ई, इलेक्ट्रिक ई बाइक का किंग अभी तक तो बना नहीं है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें दोस्तों, जो सेकेंड रैंक पे अच्छा काम करते हुए देखने को मिल रहा है ई बाइक्स में, TVS motor. Yes, TVS motor भी कोई ऐसी वैसी कंपनी नहीं, बहुत ही शानदार कंपनी, बहुत बड़ी कंपनी। इसका भी पाँच साल का परफॉर्मेंस देख सकते हैं। 2018 तो हर किसी को पता है ऑटो सेक्टर के लिए खराब ही था। देन 2020 का क्रैश ने तो और तड़का लगा दिया, बट बाद में आप देख सकते हो अच्छा कमबैक भी है। अभी इसमें भी सेम चार्ट पैटर्न है कि यहाँ पे इंतजार चल रहा है कि ये कैसे परफॉर्मेंस करने वाले हैं। उसी के ऊपर हर कोई देख रहा है कि अगर टीवीएस अपनी बाइक लेके आती है, बजाज अगर अपनी ई बाइक लेकर आती है, तो क्या उसमें तो आग नहीं लग रही है, राइट। क्योंकि अगर ये बार बार आग लगना, उससे के चलते क्या हो जाता है, आप लोगों ने देखा अनफॉर्चुनेटली कुछ लोगों की डेथ भी हुई है। आप चाहो तो यूट्यूब के ऊपर, वेबसाइट के ऊपर ये चीज़ों को पढ़ सकते हो। तो ये कोई मतलब ऐसा मजाक वाली बात नहीं, बहुत ही सीरियस बात है। एंड इसके चलते हम लोग कह सकते हैं मतलब किसी की जान जाने बिल्कुल अच्छी बात नहीं है, आप सभी लोगों को पता है। सो बहुत ही संभल कर कंपनी को काम करना है। सरकार भी इससे रिलेटेड बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट हो चुकी है कि आप, अगर आप बिजनेस करने के लिए सिर्फ जाओगे तो प्रॉब्लम हो सकती है। मैं टीवीएस या फिर बजाज ऑटो को नहीं बोल रहा हूँ, बट किसी एक कंपनी ने ऐसा मतलब गड़बड़ किया था। सो, यहाँ पे अगर हम लोग बात करें, ये भी कंपनी आपके रडार के ऊपर होनी चाहिए। देन बाइक की बात करें तो हीरो मोटो, ये अच्छी कंपनी है, बट अनफॉर्चुनेटली अभी ऑटोमेटिकली थोड़ा सा मेरे लिए मतलब बोलते हैं ना रैंकिंग में पीछे पड़ गया। क्यों? यस, आईटी रेड इसमें हम लोग को देखने को मिला था। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का इस कंपनी के ऊपर, इस कंपनी के मैनेजमेंट के ऊपर एक बहुत बड़ा आरोप है, राइट। तो इसीलिए मतलब हम लोग कह सकते हैं कि इसको मैं थोड़ा पीछे रख रहा हूँ। हीरो भी बहुत बड़ी कंपनी है, ऐसी कंपनी में मतलब अगर ऐसी चीज़ें चलेगी तो फिर बहुत मुश्किल हो जाएगी। सो ठीक है, अभी तक तो आरोप सिद्ध नहीं हुआ, आरोप ही यहाँ पे, बट येस आरोप के चलते हम लोग कह सकते हैं इसमें हम लोग को गिरावट भी देखने को यहाँ पे मिली थी। आप देख सकते हो पाँच साल में ऑलरेडी डाउन था, अच्छा खासा कमबैक था, वापस डाउन हो गया। सो इसको भी आप लोग फोकस में रख सकते हो। देन अगर हम लोग बात करें आयशर मोटर, आयशर मोटर मतलब रॉयल एनफील्ड तो आप लोगों को पता ही है, एक ज़माने में तो क्या इसने कमाई करके यहाँ पे दिया था। सो आयशर मोटर की बात करें, अभी तक ई बाइक्स में इतना मतलब चल तो रहा है ठीक है, बट इतना एग्रेसिवली तो परफॉर्मेंस देखने को नहीं मिला है। सो ये फिलहाल तो चार ऐसे टू व्हीलर वाले सेक्टर वाली कंपनी है दोस्तों जो कि बाइक्स में टॉप नॉच लेवल पे हम लोग को देखने को मिल जाती है। बट सबसे अच्छा अगर कोई परफॉर्मेंस देने की कोशिश कर रहा है तो वो बजाज ऑटो ट्राई कर रहा है एंड टीवीएस मोटर ट्राई कर रहा है। सो इन दोनों को क्या कर सकते हो आप लोग ज़्यादा फोकस में यहाँ पे रख सकते हो। मैं अभी वापस कह रहा हूँ दोस्तों कि अभी तक किसी ने भी ये टाइटल, ये किताब अभी तक हासिल नहीं किया है कि ई बाइक्स में वो अच्छा कर रहे करके। हर कोई यहाँ पे अपने अपने हिसाब से यहाँ पे लगा पड़ा हुआ है। तो मैं भी आप लोगों को यही कहना चाहूँगा कि ट्राई कीजिए, ये सारी चीज़ों को स्टडी करने की कोशिश कीजिए, राइट। ये रोज़ करना पड़ता है ये सारी चीज़ें, राइट। ये डेली बेसिस के ऊपर करोगे तभी जाके मार्केट को पहचान पाओगे कि मार्केट में चलता क्या है, राइट। सिर्फ शेयर में जाके पैसा लगाना पैसा मतलब ग्रो होना ऐसे इजी नहीं रहता है। ये सारी चीज़ें अगर आप ट्राई करते रहोगे रहोगे तो आप लोगों को जाके मार्केट एग्जैक्टली चलता क्या है, कैसा चलता है, वर्क करता है, इससे रिलेटेड अंदाज़ा आ जाएगा। सो आप भी ज़रूर कमेंट सेक्शन में मुझे बता देना कि ई बाइक से रिलेटेड, जैसे मैं बार बार कह रहा हूँ दोस्तों, ई बाइक ये मैं वर्ड यूज़ कर रहा हूँ, ये सेक्टर अभी भी खाली है, तो इनमें से कौन सी कंपनी है जो बाजी मार सकती है, तो ज़रूर आप अपनी भी यहाँ पे कमेंट सेक्शन में क्या कर सकते हो, इससे रिलेटेड नॉलेज चाहे तो शेयर भी यहाँ पे कर सकते हो, अपनी राय भी रख सकते हो। सो आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आप लोगों को हेल्पफुल लगा होगा, तो जरूर लाइक एंड शेयर कर देना। डीमैट अकाउंट अभी तक ओपन नहीं किया तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में 25 वीडियो की लिस्ट आप लोगों को बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम और कौन सा अकाउंट अपने लिंक के थ्रू ओपन किया ये मुझे बता देना, तो हफ्ते भर के अंदर अंदर ये सारे वीडियोस आप लोगों तक यहाँ पे पहुंचाए जाएंगे। दो अकाउंट है, एक है Zerodha, Upstox. Zerodha में अकाउंट ओपनिंग चार्जेस है, बट Upstox में फिलहाल कोई भी अकाउंट ओपनिंग चार्जेस नहीं, account free of cost open हो रहा है। तो आप जिसके साथ भी कंफर्टेबल हो, आप चाहो तो अकाउंट ओपन करके आगे बढ़ सकते हो। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।